पिछले लेक्चर में हम लोग बात कर चुके हैं माही रिवर के ऊपर। माही रिवर का टोटल लेंथ कितना है और कहाँ से कहाँ तक फ्लो करके किस स्टेट से पास करती है और कहाँ पे जाती है, सारी कहानी पिछले लेक्चर में हम लोग बात कर चुके हैं। अब हम लोग उसके जस्ट बगल में हम लोग बात करने वाले हैं रिवर, जो कि Narmada River के ऊपर बात करने वाले हैं। हम लोग अभी तक बात कर चुके हैं जो कि गुजरात से होते हुए पास करते हुए गल्फ ऑफ खंबात में जाकर गिरती है, जिसमें साबरमती रिवर और माही रिवर के ऊपर बात कर चुके हैं। अब हम लोग जो बात कर रहे हैं Narmada River, ये भी गल्फ ऑफ खंबात जो गुजरात के पास में है वहीं पे जाके गिरती है। इसलिए इस नदी को हम लोग वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर बोलते हैं। मतलब कि ये क्या होता है, पश्चिम की तरफ बहने वाली ये नदियाँ, जो कि कौन चीज़, तो वेस्टर्न घाट जो कि पश्चिम घाट से होकर के जाती है और गल्फ ऑफ खंबात में मिल जाती है। एक्चुअली पश्चिम घाट के याद रखिएगा कि पश्चिम घाट का एरिया जो है गुजरात के पास तक एक्सटेंड है, लेकिन उससे होते हुए नहीं, उसके जस्ट ऊपर बॉर्डर पे कह सकते होते हुए जाकर के गल्फ ऑफ खंबात में चली जाती है। तो इससे रिलेटेड सारी कहानी हम लोग आज बात करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। मैं हूं के कश्यप और प्यारा चैनल आपका I Q Kashyap competitive. हम लोग बात करें Narmada River के ऊपर, तो Narmada River को जानने से पहले आपको गल्फ ऑफ खंबात पता होना चाहिए। गल्फ ऑफ खंबात को गल्फ ऑफ खंबे भी बोलते हैं, जो कि गुजरात के पास में है। मतलब गुजरात के पास ये किससे फॉर्म होता है, तो याद रखिएगा अरेबियन सी से ये फॉर्म होता है। तो अरेबियन सी कहाँ पे है, तो सिंपल से गुजरात के पास में है, जो इंडियन ओशन के बगल हम लोग जानते हैं कि कहाँ पे होता है। तो अरेबियन सी हम लोग को याद रखने की बात है। अब समझिएगा Narmada River, ठीक है, क्योंकि हम लोग जानते हैं अभी तक दो रिवर कर चुके हैं, जिसमें साबरमती रिवर कर चुके हैं, माही रिवर कर चुके हैं। दो रिवर तो ये ऐसा है जो गल्फ ऑफ खंबात में ही जाके गिरती है। ये तीसरा रिवर हम लोग कर रहे हैं जो कि गल्फ ऑफ खंबात में ही जाकर के गिरती है, ठीक है। तो आपको याद रखना है ये वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर है, ठीक है, वेस्टर्न फ्लोइंग कौन सी नदी है। याद रखने की ये बात है कि इस Narmada River का दूसरा भी नाम है। दूसरा नाम क्या है, तो इसको Narmada River भी बोलते हैं, नर्मदा, Narmada River या फिर Narmada River, इसको रेवा रिवर भी बोलते हैं। तो इंपॉर्टेंट बात, एक तो हो गया Narmada River जो कि फेमस है इसी से, तो आपको इसको याद रखना होगा। रेवा रिवर भी इसको बोलते हैं, ये क्या है, रेवा रिवर। उसके बाद Narmada River, इसको बोलते हैं नर्मदा, ठीक है, Narmada River या नर्बुदा रिवर, ठीक है, ये सेम ही है, नर्बुदा रिवर भी बोलते हैं, Narmada River भी बोलते हैं या फिर रेवा बोलते हैं। जो फेमस किस चीज़ से, तो हम लोग जानते हैं कि ये फेमस है नर्मदा से, तो आपको याद रखने हैं Narmada River, ठीक है। इतना इंपॉर्टेंट बात आपको समझ में आने चाहिए। ये सबसे ज़्यादा जो फ्लो करती है, ये किस स्टेट में फ्लो करती है, तो याद रखिएगा ये मध्य प्रदेश में है। तो लार्जेस्ट रिवर ऑफ कौन सी, मध्य प्रदेश है, मतलब मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा नदी कौन सा है, तो याद रखना है Narmada River है, ठीक है। अब ये पूछा जाए कि कितने स्टेट से ये पास करती है, तो स्टेट की बात करें तो मध्य प्रदेश से पास करती है, गुजरात से पास करती है, महाराष्ट्र से पास करती है, मतलब तीन स्टेट ऐसे हैं जहां से ये पास करती है। याद रखिएगा दो स्टेट मेन रूप से है जहाँ पे ज़्यादा से डिस्टेंस से ट्रैवल करते हैं, ठीक है। महाराष्ट्र के साथ में सिर्फ क्या करते हैं, बॉर्डर शेयर करते हैं, जिसके कारण थोड़ा सा पार्ट क्या पड़ जाता है तो महाराष्ट्र के अंदर में पड़ जाता है। तो याद रखने की यही बात है कि मेन रूप से ये गुज कौन से मध्य प्रदेश और गुजरात में ही फॉलो करती है कौन सा, Narmada River, ठीक है। सिर्फ महाराष्ट्र के पास में बॉर्डर शेयर करती है, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के साथ में बॉर्डर शेयर करती है, और फिर महाराष्ट्र और गुजरात के साथ में बॉर्डर शेयर करती है और बहते हुए गुजरात में चली जाती है। इतना बात याद रखना है। अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो नर्मदा नदी है निकलती कहाँ से है, तो याद रखने की बात ये है कि ये नर्मदा कुंड है, ठीक है। नर्मदा कुंड कहाँ पे है, तो मध्य प्रदेश में है, तो मध्य प्रदेश के पास से निकलते हैं नर्मदा कुंड। अब याद रखिएगा सिर्फ नर्मदा कुंड याद रखने से बात नहीं बनता है, इसके लिए आप लोग या, याद रखना पड़ेगा विंध्याचल पर्वत, ठीक है। ये कौन सा विंध्याचल पर्वत भी आपको याद रखना पड़ेगा, और अमरकंटक भी याद रखना पड़ेगा, क्योंकि एक अमरकंटक एक रेंज है, एक प्लेचू है जहाँ से ये निकलती है, एक पठार है जहाँ से ये निकलती है। तो याद रखिएगा अमरकंटक प्लेचू के अंदर में विंध्याचल पर्वत है, ठीक है। उसके अंदर के हम लोग बात करें तो वहाँ पे है नर्मदा, तो छोटी लेवल पे नर्मदा कुंड पूछा जाएगा। तो कोई भी आपको ऑप्शन में दिए साथ जा सकते हैं, तो आपको दोनों सभी को कम से कम याद रखना पड़ेगा, ठीक है। ये तो यहाँ से ओरिजिनेट होती है, मतलब निकलती है यहाँ से, ठीक है, और कहाँ पे जाके समाप्त हो जाती है, तो जा कर के समाप्त हो जाती है, उसको इंग्लिश में बोलते हैं हम लोग माउथ, ठीक है। कहाँ पे माउथ करती है, तो हम लोग बोलते हैं gulf of Khambhat. Gulf of Khambhat कहाँ पे, अरेबियन सी के पास में है, तो इतना याद रखना है, ठीक है। अच्छा, अगर आपसे पूछ दिया जाए इसका टोटल लेंथ कितना है, टोटल लेंथ की हम लोग बात करें तो 1312 किलोमीटर का इसका टोटल लेंथ है। कितना, 1312 किलोमीटर का इसका टोटल लेंथ है। याद रखने की बात यह है कि ये मैक्सिमम डिस्टेंस कहाँ पे ट्रैवल करती है, तो मध्य प्रदेश के पास में डिस्टेंस ट्रैवल करती है। मध्य प्रदेश में कितना डिस्टेंस ट्रैवल करती है, तो एक हज़ार सात नौ, मतलब कि नवासी उनासी, कितना, एक हज़ार उनासी kilometre, one thousand seventy nine kilometre का डिस्टेंस ट्रैवल करती है। कहाँ पे, तो मध्य प्रदेश में, इसलिए इसको बोलते हैं largest river of the Madhya Pradesh. अगर देखिएगा हम लोग बात करें कि border form between the Madhya Pradesh and Maharashtra, border formed, ये फॉर्म्ड लिखे हैं बिटवीन मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र, ये मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के बीच में बॉर्डर कितना शेयर करती है, तो याद रखिएगा लगभग 35 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है ये ट्रैवल करती है बॉर्डर पे, दोनों बॉर्डर शेयर करती है, कितना, 35 किलोमीटर का। उसके नीचे आइए, border between Maharashtra and Gujarat, Maharashtra और गुजरात के बीच में कितना बॉर्डर शेयर करती है, तो याद रखिएगा 29 किलोमीटर का टोटल बॉर्डर शेयर करती है। और गुजरात में इंटर कर जाती है, गुजरात में इंटर, इंटर करने के बाद एक सौ उनसठ किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करती है, कितना, एक सौ उनसठ किलोमीटर कहाँ पे, तो याद रखिएगा ये गुजरात में। तो मध्य प्रदेश में सिर्फ याद रखना है कितना, एक सौ सॉरी एक हज़ार नवासी किलोमीटर, और यहाँ पे गुजरात की बात करें तो एक सौ उनसठ किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करती है। और ये दोनों याद रखिएगा, इसमें जो महाराष्ट्र आता है, महाराष्ट्र के साथ में बॉर्डर शेयर करता है, तो एक पार्टिकुलर कुछ पार्ट पड़ता है, इसलिए हम लोग तीनों स्टेट को लिख दिया है। इतना बात आपको, लेकिन आपको पूछेगा ओवरऑल देखिए आपको समझ में आ रहा है कि महाराष्ट्र के साथ सिर्फ बॉर्डर ही शेयर कर रहा है, तो इसलिए मेन रूप से गुजरात और मध्य प्रदेश में ही ये फ्लो करती है, बहती है। अब इंपॉर्टेंट बात थोड़ा सा ये है कि राइट, राइट ट्रिब्यूटरीज मतलब सहायक नदी की बात करें तो हम लोग बाईं ओर की सहायक नदी और दाईं ओर की सहायक नदी की बात करें तो यहाँ पे आपको ये बात याद रखना है, राइट ट्रिब्यूटरीज और ये कितना है लेफ्ट ट्रिब्यूटरीज। इस ट्रिब्यूटरी मतलब होता है सहायक नदी, हम लोग जानते हैं। ये क्या है, सलगी, सिलगी जो है एक रिवर है जो कि इसका राइट ट्रिब्यूटरी ऑफ कौन चीज़ है, नर्मदा है। उसके बाद है बलाई या फिर गौर, ये तीन इंपॉर्टेंट है, और भी है लेकिन इतना कम से कम याद रखिए, बात बन जाएगा। लेफ्ट ट्रिब्यूटरी में हम लोग को याद रखना पड़ेगा करमेर या फिर तैमूर या फिर हम लोग को कावेरी। ये कावेरी रिवर, ये नीचे वाला रिवर नहीं समझेंगे, ये कहाँ पे मध्य प्रदेश में छोटी सी इसका ट्रिब्यूटरीज है, तो ये कावेरी रिवर भी यहीं से इसका ट्रिब्यूटरीज है, लेफ्ट ट्रिब्यूटरीज है, इतना आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करें कि इसका जो ड्रेनेज एरिया है, कितने एरिया में ये क्या करता है, फैला हुआ है, ठीक है, इन नदी। तो याद रखें मध्य प्रदेश में लगभग पचासी हज़ार आठ सौ उनसठ किलोमीटर का एक क्या था, किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में ये फैला हुआ है। उसी तरह ये जो है एक हज़ार पाँच सौ अड़तीस किलोमीटर स्क्वायर में जो कि महाराष्ट्र में फैला हुआ है। तो सबसे कम कहाँ है तो महाराष्ट्र में, क्योंकि ऐसे भी देख रहा है महाराष्ट्र के साथ में सिर्फ बॉर्डर ही शेयर कर रहा है, इसलिए ज़्यादा एरिया इसका ड्रेनेज एरिया नहीं होगा। अब गुजरात में हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे गुजरात में ग्यारह हज़ार तीन सौ निन्यानवे किलोमीटर का एरिया ट्रैवल करती है। तो यहाँ पे देखिए ये पचासी हज़ार, ग्यारह हज़ार, तो इसको अरेंजिंग कर लें तो एमपी, ठीक है, सबसे ज़्यादा, उसके बाद गुजरात, ठीक है, और उसके बाद कौन सा हो जाएगा तो अपना महाराष्ट्र, ठीक है, इतना होगा। ये ड्रेनेज एरिया पे हम लोग डिवाइड करते हैं, तो इतना बात आपको याद रखने पड़ेंगे। यहाँ पे मैप वाइज है, ठीक है, मैप वाइज आप देख लेंगे कि ये एक्चुअली है क्या, नर्मदा कुंड से निकलती है, यहाँ से ऊपर की तरफ फ्लो करते हुए अरेबियन सी में आ जाती है, ठीक है। यहाँ के पास में जो होता है नीचा में एक क्या है, यह यहाँ से देखिएगा, इधर में इधर में ये जो है अपना महाराष्ट्र है, ठीक है, ये क्या है महाराष्ट्र है। और यहाँ से ऐसे इधर में गुजरात है, और इधर में याद रखिए यहाँ से ऐसे महाराष्ट्र, और इधर में है ये मध्य प्रदेश है। कौन से, ये गुजरात हो गया, ये मध्य प्रदेश हो गया। यहाँ से निकलती है तो ये बॉर्डर शेयर करती है किसके, इसके, इसके साथ, मतलब महाराष्ट्र और कौन से मध्य प्रदेश के साथ। उसी तरह मध्य प्रदेश और किसके साथ, ये बॉर्डर शेयर करती है गुजरात के साथ। और यहाँ से ऐसे फ्लो करते हुए यहाँ से कहाँ पे इंटर कर जाती है, तो याद रखिएगा ये इंटर कर जाती है गुजरात में, और यहाँ से गुजरात होते हुए गिर जाती है कहाँ पे, खंबात की खाड़ी में, खंबात की खाड़ी में। तो याद रखिएगा ये आपका है। तो ये मैप वाइज ऐसे कुछ समझ सकते हैं, ठीक है। मैप भी आपको मैं दिखा रहा हूँ, उसको भी देख लेंगे।
इतना ही बात अगर याद है तो बात बन सकती है। लेंथ इसका याद रखने के बाद कम से कम इंपॉर्टेंट बात तो ये याद रखना चाहिए कि ये कौन सा वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर है जो कि निकलती कहाँ, अमरकुंड से निकलती है। अब समझिएगा, ये नर्मदा कुंड से निकलती है, अमरकंटक प्लेचू से ये निकलती है, ठीक है ना। ये प्लेचू का नाम है, ये पठार का नाम है कौन सा, अमरकंटक। तो यहाँ से निकलती है। तो टोटल लेंथ कितना है, इतना। सबसे ज़्यादा कहाँ पे, मध्य प्रदेश में। इतना बात कम से कम तो रट्टा मार ही दीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कंसेप्ट और नए जुनून के साथ। जब तक एंजॉय करें और पढ़ाई करें।